इस लड़की को नहीं मालूम था कि सी सी टी वी कैमरा उसकी हरकतों को देख रहा है। उसके बाद जो हुआ वह आपको भी चौंका देगा। उससे पहले ऐसे ही और रोमांचक वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप देख पाए ऐसे ही और नए वीडियो सबसे पहले। ये तो हर कोई जानता है कि कुछ कुछ लोगों को चोरी करने में बड़ा ही मजा आता है और सिंगापुर के किसी घर के बाहर लगी सी सी टी वी कैमरे में कुछ ऐसा ही नज़ारा कैद हो गया। दरअसल इस फुटेज में दो लड़कियां नंगे पांव किसी के घर के बाहर आती है, जिनका इरादा दोस्तों सीधा और साफ होता है, जो कि अपनी पसंद की चप्पलें चुराना। ये लड़कियां बैठे बैठे अपनी पसंद की चप्पलें देख रही होती है कि इनको कौन सी चप्पल उठानी चाहिए, लेकिन तभी घर का कोई सदस्य उठ जाता है और इन लड़कियों को नंगे पांव ही वापस भागना पड़ता है। जरूरी नहीं कि हर दिन हमारे फीवर में ही रहे, कभी कभी किस्मत हमारा साथ भी नहीं देती। फर्नांडीज नाम के इस चोर के साथ भी कुछ ऐसा ही हुआ। ये किसी बूढ़ी औरत से उसका बैग छीनकर भागने की कोशिश करता है। ये अपनी पूरी रफ्तार से तेजी से दौड़ता है और एक दरवाजे से गुजरने की कोशिश करता है, ये भूलते हुए कि ये दरवाज़ा कांच का बना है। और अपनी इसी गलती के चलते न केवल ये पकड़ा जाता है बल्कि दरवाजे से टकराने से भयंकर चोट भी खा बैठता है। चोरी करना गलत बात है और ये तब और भी गलत हो जाता है जब आप किसी ऐसे शख्स के यहाँ चोरी करने जा रहे हो जो मार्शल आर्ट में माहिर हो। कुछ ऐसा ही फुटेज हमें न्यू ऑरलियंस में देखने को मिला, जहां एक शख्स साइकिल पर सवार होते हुए एक लड़की के पास उसका फोन चुराने आता है। बदकिस्मती से लड़की मार्शल आर्ट में माहिर होती है और इस लड़के को यह चोरी करना बेहद महंगा पड़ जाता है। न केवल ये लड़की से पकड़ती है बल्कि इसको लात गुस्सों की मशीन में डालकर इसका कीमा भी बना देती है। बदकिस्मत लोगों की बात की जाए तो आपको एक और बदकिस्मत शख्स से रूबरू करवाते हैं। एक आदमी किसी दूसरे आदमी का सिर फोड़कर भागने की फिराक में होता है, लेकिन तभी पास ही से गुजर रही पुलिस यह सब देख लेती है और उसे तुरंत पकड़ने की कोशिश करती है। इत्तेफाक की बात देखिए, जब ये चोर अपने आप को सरेंडर कर रहा होता है तब लोहे की बाउंड्री का एक सिरा उसके वहां चुभ जाता है। आप समझ गए ना हम कहां पर चुभने की बात कर रहे हैं। मगर पुलिस बहरे में दिखाते हुए इसे सीधे ही खींचने लगती है।
जरा दोस्तों इस मोटू चोर को देखिए। ये मोटू चोर यहाँ पर इस स्टोर में चोरी करने के उद्देश्य से आया था, वो भी दोस्तों एक पिस्तौल को अपने पीछे छुपाए, लेकिन बदकिस्मती से वह पिस्तौल जैसे ही बाहर निकालता है वो हाथ से छूट जाती है और हालात को समझते हुए वो यहाँ से भागना ही उचित समझता है। इस चोर की किस्मत इतनी खराब थी कि भागते वक्त उसके पैंट भी खुल गई। ऐसा बदकिस्मत चोर शायद ही आपने कभी देखा होगा। अब दोस्तों हम आपको एक पहेली को सुलझाने का जिम्मा सौंप रहे हैं। ये मोहतरमा इस वाइन शॉप में एक चमत्कारी चोरी को अंजाम देती है। अब दोस्तों चमत्कार इसलिए कि क्योंकि इस महिला ने पूरे बियर की कैरेट को अपने कपड़ों में रहस्यमय तरीके से छुपा लिया। और आश्चर्य की बात तो यह है कि इस दस किलो वजनी बियर के कैरेट को इस महिला ने कैसे और कहाँ छुपाकर चोरी को अंजाम दिया, ये तो आप ही बता सकते हैं। तो बस दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद करते हैं यह वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब किए बिना कहीं मत जाइए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद और अंत में जय हिंद दोस्तों।